नमस्कार विद्यार्थियों, study 29 Academy के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा 8 गणित की कार्यपुस्तिका, कक्षा 8 की गणित की कार्यपुस्तिका का कार्यपत्रक 3 हल करेंगे। और ये जो कार्यपत्रक है ये सत्र 2023-24 में जो नई कार्यपुस्तिका आई है उसी के अनुसार है। सबसे पहले हम देखते हैं कार्यपत्रक 3 में हमें कौन-कौन सी दक्षताएं प्राप्त करनी है। तो इस कार्यपत्रक की दक्षताओं में हमें संख्याओं की तुलना करना, आरोही एवं अवरोही क्रम की समझ विकसित कर पाना, यानी हमें संख्याओं की तुलना करना सीखना है और उनको आरोही क्रम यानी बढ़ते हुए क्रम में लिखना और अवरोही क्रम यानी घटते हुए क्रम में लिखना सीखना है। पहला प्रश्न है, नीचे दी गई संख्याओं के बीच से बड़ा से छोटा या बराबर में से उपयुक्त चिन्ह लगाना है। Greater than, less than, equal, ये जो चिन्ह है इनका उपयोग करते हुए हमें संख्याओं की तुलना करनी है। पहला उदाहरण दे रखा है इसमें 4725 बड़ा है 4279 से। तो ये जो चिन्ह आया है ग्रेटर देन का, ये बड़ी संख्या की तरफ हम ये भाग रखेंगे और छोटी संख्या की तरफ इसका नुकीला भाग रखेंगे। दूसरा है हमारे पास 9682 और 9628। तो यहाँ पर देखना है हज़ार की संख्या दोनों की बराबर है, सैकड़ा की भी दोनों की बराबर है, लेकिन दहाई का जो अंक है वो इस संख्या का बड़ा है। तो दहाई का जो अंक है वो इस संख्या का बड़ा है, तो हम इसमें लिख देंगे ग्रेटर देन वाला चिन्ह, यानी 9682 बड़ा है 9628 से। उसी प्रकार तीसरा हो जाएगा 59,865 और 59,789। तो यहाँ पर जो सैकड़ा का अंक आ रहा है, सैकड़ा का अंक है वो इस संख्या का बड़ा है, तो ये आ जाएगा से बड़ा वाला चिन्ह आ जाएगा। चौथा है, पहले का चौथा अड़सठ हज़ार दो सौ उनसाठ, अड़सठ हज़ार दो सौ उनसाठ। तो ये संख्या और ये संख्या दोनों बराबर है, तो यहाँ पर बराबर का चिन्ह आ जाएगा। पहले का पांचवा है पैंसठ हज़ार आठ सौ छः और अड़सठ हज़ार पाँच सौ तीन। तो यहाँ पर जब हम ध्यान से देखेंगे, ये जो हज़ार वाला अंक है, हज़ार वाला अंक है इस संख्या में तो है 5 और इसमें है 8, तो 8 5 से बड़ा होता है, तो यहाँ आ जाएगा से छोटा का चिन्ह, यानी पैंसठ हज़ार आठ सौ छः छोटा है अड़सठ हज़ार पाँच सौ तीन से। छठा है उनसाठ हज़ार नौ सौ चालीस और इक्यावन हज़ार नौ सौ तीन। यहाँ पर जो हज़ार वाले अंक है उसमें इस संख्या का अंक है वो बड़ा है, तो यह संख्या बड़ी हो जाएगी और ग्रेटर देन का चिन्ह लग जाएगा, से बड़ा का चिन्ह यहाँ पे लग जाएगा। दूसरा प्रश्न है, नीचे दी गई संख्याओं को आरोही क्रम यानी बढ़ते क्रम में लिखिए। हमें कुछ संख्या दे रखी है, उनको बढ़ते क्रम में लिखना है, यानी सबसे छोटी संख्या है वो पहले लिखनी है, उसके बाद उससे बड़ी, उससे बड़ी और ऐसे बड़ी से बड़ी और लास्ट में सबसे बड़ी संख्या लिखनी है। पहला उदाहरण इसने हल करके बताया हमारे को छियालीस हज़ार सात सौ नवासी, छत्तीस हज़ार सात सौ नवासी, सड़सठ हज़ार आठ सौ उनचालीस, सड़सठ हज़ार आठ सौ चौरानवे, तैंतालीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर। तो इन संख्या में सबसे छोटी संख्या को इसने पहले लिया है, जो छोटी संख्या है छत्तीस हज़ार सात सौ नवासी। उसके बाद इसने लिया है तैंतालीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर, जो इस संख्या से जस्ट बड़ी है। इससे बड़ी ये हो जाएगी, इससे बड़ी ये संख्या और ये लास्ट में सबसे बड़ी संख्या। और लेस देन का इसने चिन्ह लगा, यानी से छोटे का इसमें चिन्ह लगेगा। आरोही क्रम में बढ़ते क्रम में ये चिन्ह लगेगा। दूसरा है बाईस हज़ार आठ सौ निन्यानवे, बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठासी, बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे, बाईस हज़ार आठ सौ नवासी, बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो इसमें हमें सबसे छोटी संख्या का पता करना है। सो सबसे छोटी संख्या का पता करेंगे तो हज़ार और दस हज़ार ये दोनों जगह पे तो दोनों अंक बराबर है सभी संख्याओं में। उसके बाद फर्क आता है सैकड़ा का। सैकड़ा में सबसे छोटी वाली संख्या ये है एक तो और दूसरी है, यानी आठ है वो छोटा है। अब इन दोनों में से कौन सी संख्या छोटी है? तो इन दोनों में ये संख्या हमारे पास सबसे छोटी है, तो इसको लिख देंगे बाईस हज़ार आठ सौ नवासी, ये सबसे छोटी संख्या होगी। उसके बाद आ जाएगा बाईस हज़ार आठ सौ निन्यानवे। अब इससे बड़ी संख्या देखनी है। अब तीनों संख्या में सैकड़ा का स्थान पे तो नौ आ रहा है, तो ये इक्वल हो गया। अब हमें देखना है दहाई के स्थान पे, तो दहाई के स्थान पे इसमें आ रहा है आठ और बाकी दोनों में नौ नौ आ रहे हैं, तो ये संख्या हो जाएगी बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठासी। अब अगली संख्या देखते हैं। तो अगली संख्या हमारे पास है दो संख्याएं, एक तो ये संख्या है और दूसरी है हमारे पास ये संख्या। तो इसमें हम ध्यान से देखेंगे तो आ जाएगा बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे और इससे बड़ी आ जाएगी बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ये हमने इनको आरोही क्रम में लिख दिया, यानी सबसे छोटी संख्या को पहले, उससे बड़ी, उससे बड़ी और लास्ट में सबसे बड़ी। अब इन संख्याओं के चिन्ह भी हमें लगाने हैं, तो चिन्ह लगा देंगे। अब बाईस हज़ार आठ सौ नवासी छोटा है बाईस हज़ार आठ सौ निन्यानवे से, बाईस हज़ार आठ सौ निन्यानवे छोटा है बाईस हज़ार नौ सौ अट्ठासी से। इस प्रकार ये हम टेट लास्ट तक की संख्याओं को चिन्ह को लगाते हुए लिख देंगे बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अब है दूसरे का तीसरा प्रश्न, इसमें भी हमें आरोही क्रम में लिखना है। तो हम देखते हैं सबसे पहले दस हजार का अंक, दस हजार का अंक सब में समान है। फिर देखेंगे हम हजार का अंक, तो हजार का अंक सबसे छोटा है इस संख्या में और इसमें, ये दोनों संख्या में हजार का अंक बराबर आ गया। अब हम देखेंगे सैकड़ा का अंक, तो सैकड़ा का अंक इस संख्या में सबसे छोटा है, तो ये संख्या छोटी हो जाएगी, तो लिख देंगे इक्यासी हज़ार तीन सौ उनतीस। अब इससे बड़ी संख्या ये हो जाएगी इक्यासी हज़ार नौ सौ तेईस। ये दो संख्याएं हो गई। अब अगली संख्या देखते हैं हज़ार की, तो आती है ये दो, हज़ार में जो दो लिखे हुए हैं वो संख्या यहाँ पे नौ है और यहाँ पे तीन है, ये सारी संख्याएं दो से बड़ी है, तो ये आ जाएगी बयासी हज़ार नौ सौ इकतीस। अब इससे बड़ी संख्या हो जाएगी ये वाली तिरासी हज़ार दो सौ इक्यानवे। अब आ जाएगी नवासी हज़ार दो सौ इकतीस, एट नाइन टू थ्री वन। सब संख्याओं को हमने आरोही क्रम में लिख दिया है। अब इनके चिन्ह लगा देते हैं। तो चिन्ह लगाना अब आसान हो जाएगा क्योंकि ये संख्या सबसे छोटी है, इससे बड़ी आ जाएगी इक्यासी नौ सौ तेईस, इससे बड़ी आ जाएगी बयासी नौ सौ इकतीस, इससे बड़ी आ जाएगी तिरासी दो सौ इक्यानवे और सबसे लास्ट में सबसे बड़ी संख्या। इस प्रकार हमने अंकों को आरोही क्रम में या बढ़ते हुए क्रम में लिख दिया है। अब तीसरा प्रश्न है, नीचे दी गई संख्याओं को अवरोही क्रम यानी घटते क्रम में लिखना है हमें। तो इस प्रश्न में हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो बड़ी संख्या होगी उसको लिखेंगे, उसके बाद उससे छोटी, उससे छोटी और सबसे लास्ट में जो सबसे छोटी संख्या होगी वो आएगी। अवरोही क्रम यानी घटता हुआ क्रम। तो इसमें पहला उदाहरण दे रखा है छः हज़ार आठ सौ तिहत्तर, पचास हज़ार उन्यासी, पिचासी हज़ार छः सौ इक्कीस, सात सौ तिरसठ, अट्ठावन हज़ार सात सौ तेईस। ऐसे प्रश्नों में सबसे पहले हमें दस हज़ार वाली संख्याओं को देखना है। तो तीन संख्या हैं जिनमें दस हज़ार का अंक आया हुआ है। तो अब देख लेते हैं तीनों में सबसे बड़ा अंक कौन सा है। सबसे बड़ा अंक इस संख्या का है तो इसने सबसे पहले लिख दिया। उसके बाद दस हज़ार वाला अंक दोनों संख्याओं में बराबर है तो इसने अगला अंक हज़ार वाली संख्या का ले लिया, तो हज़ार वाली संख्या का अंक बड़ा इसमें, तो इस संख्या को ले लिया। उसके बाद इस संख्या को, अब दो संख्या बच रही जिसमें इसमें हज़ार वाली संख्या का अंक है तो इसको इसने ले लिया, क्योंकि इसमें हज़ार का अंक है ही नहीं तो ये ऑटोमेटिक ही बड़ी होगी। तो ये संख्या आ गई छः हज़ार आठ सौ तिहत्तर और लास्ट में सात सौ तिरसठ। और फिर इसने जो लेस देन का चिन्ह है यानी से छोटा का चिन्ह है वो लगा के इस संख्याओं को व्यवस्थित कर दिया है। इस उदाहरण को देखते हुए हम अगला प्रश्न हल करते हैं। अगले प्रश्न में संख्या है पिचासी हज़ार सात सौ बत्तीस, नौ हज़ार आठ, सात हज़ार तीन सौ इक्कीस, पाँच हज़ार छः सौ तिहत्तर, बीस हज़ार छप्पन। दस हज़ार वाली अगर कोई संख्या तो उसको देखते हैं तो यहाँ पर है ये दो और यहाँ पर है आठ, तो दो ही संख्या हैं जिनमें दस हज़ार का अंक आ रहा है, तो इसमें आठ वाला जो अंक है ये संख्या बड़ी हो जाएगी, तो इसको लिख देंगे हम पिचासी हज़ार सात सौ बत्तीस। इसके बाद ये संख्या आ जाएगी बीस हज़ार छप्पन। अब देखते हैं हज़ार वाली संख्याओं में तीनों में ही हज़ार वाली संख्याओं के अंक है, तो इसमें सबसे बड़ा अंक ये है नौ वाला अंक, तो संख्या आ जाएगी नौ हज़ार आठ। अब जो पीछे दो बच रहे हैं उनमें इस संख्या का अंक है वो बड़ा है, तो ये आ जाएगी सात हज़ार तीन सौ इक्कीस और लास्ट में आ जाएगी पाँच हज़ार छः सौ तिहत्तर। इस प्रकार हमने इन संख्याओं को अवरोही क्रम में लिख दिया है। अब इनमें लेस देन का चिन्ह लगा देते हैं, तो लिखेंगे पिचासी हज़ार सात सौ बत्तीस बड़ा है बीस हज़ार छप्पन से और बीस हज़ार छप्पन बड़ा है नौ हज़ार आठ से। इस प्रकार हम ये चिन्ह लगाते जाएंगे और लिखते जाएंगे। पाँच हज़ार छः सौ तिहत्तर ये हमारा तीसरे का दूसरा हो गया। अब इसको आगे वाले प्रश्न को इसी प्रकार हल कर लेते हैं। इसमें देखते हैं दस हज़ार के अंक वाली तीन संख्या हैं और इन तीनों में सबसे बड़ा जो दस हज़ार का अंक है वो इस संख्या का है, तो लिख देंगे नब्बे हज़ार सात। इसके बाद ये अंक बड़ा है दस हज़ार वाला, तो लिख देंगे तिहत्तर हज़ार दो सौ बयासी और उसके बाद ये आ जाएगा छप्पन हज़ार सात सौ बत्तीस। अब जो पीछे दो संख्या बच रही है उसमें देखते हैं, इसमें हज़ार का अंक आठ है और इसमें पाँच है, तो ये संख्या बड़ी हो जाएगी, तो इसको लिख देंगे आठ हज़ार सात सौ बासठ और सबसे लास्ट में सबसे छोटी संख्या आएगी पाँच हज़ार छः सौ तिहत्तर। अब इनमें से छोटा का चिन्ह लगा के लिखते हैं, तो लिखेंगे नब्बे हज़ार सात, तिहत्तर हज़ार बयासी, छप्पन हज़ार सात सौ बत्तीस, आठ हज़ार सात सौ बासठ, पाँच हज़ार छः सौ तिहत्तर। इस प्रकार हमने दी गई संख्याओं को अवरोही क्रम में लिख दिया, यानी घटते क्रम में लिख दिया है। तो इसमें हमें विशेष तौर से ध्यान रखना है, जिस संख्या की तुलना कर रहे हैं उसमें अगर बड़ा अंक आ रहा है, अगर दस हज़ार का अंक बड़ा है तो वो संख्या पहले लिखनी, उसके बाद छोटी संख्या और उसके बाद छोटी संख्याएं, अंकों के आधार पर इनकी पहचान करनी है। अब चौथा प्रश्न है, दिए गए अंकों का उपयोग करते हुए पांच अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याएं बनाइए अंकों की पुनरावृत्ति किए बिना। यानी इस प्रश्न में हमें पांच अंकों का उपयोग करते हुए सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनानी और शर्त ये रहेगी कि जो अंक है उनकी पुनरावृत्ति नहीं होगी, यानी एक बार कोई अंक आ गया तो उसको दोबारा उपयोग हमें नहीं करना है। तो पहले में है इसमें हमारे पास अंक है आठ, दो, चार, सात, एक और नौ। तो सबसे बड़ी संख्या बनाएंगे तो इनमें से जो बड़ा अंक है उसको सबसे पहले ले लेंगे। बड़ा अंक हमारे पास है नौ, उसके बाद है आठ, उसके बाद चार, दो और एक। अट्ठानवे हज़ार चार सौ इक्कीस ये इन अंकों से बनी सबसे बड़ी संख्या हो गई। इन अंकों से सबसे छोटी संख्या बनानी है तो लिखेंगे सबसे जो छोटा अंक है उसको पहले लिख देंगे एक, उसके बाद दो, चार, आठ और नौ। बारह हज़ार चार सौ नवासी ये सबसे छोटी पांच अंकों की संख्या बन गई। उसी प्रकार दूसरे में है एक, शून्य, नौ, पाँच और तीन। तो यहाँ पर शून्य आ रहा है तो इसका भी हम उपयोग करेंगे। तो बड़ी संख्या बनाते हुए तो इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि बड़ा अंक है उसको हम सबसे पहले ले लेंगे, उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद उससे छोटा और, और ऐसे हम पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या बना देंगे पचानवे हज़ार तीन सौ दस। जब हम छोटी संख्या बनाते हैं तो उस समय हमें ध्यान रखना है, जिस प्रकार यहाँ पे हमने बनाई थी सबसे छोटे अंक को पहले लिया था, लेकिन इसमें शून्य आ रहा है तो शून्य को अगर हम पहले ले लेते हैं तो वो पाँच अंकों की संख्या नहीं बनेगी, क्योंकि किसी भी संख्या में अगर बाईं तरफ हम शून्य लगाते हैं तो उस जो संख्या है उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं आता है। तो सबसे पहले हम शून्य के बाद अगला जो अंक होता है छोटा उसको काम में लेते हैं, तो अगला हो जाएगा इसमें एक। अब शून्य का उपयोग करेंगे, शून्य फिर तीन पाँच और नौ, तो ये दस हज़ार तीन सौ उनसाठ पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या बन गई। इसी को अगर हम ऐसे लिखते हैं zero one three five nine, तो यहाँ पर ये जो शून्य लगता है किसी भी संख्या के बाईं तरफ, इस शून्य से इस संख्या का जो मान है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए इस शून्य का कोई महत्व नहीं रह जाता है। तो ये संख्या सिर्फ बनेगी हमारे पास एक हज़ार तीन सौ उनसाठ, जो कि पाँच अंकों की संख्या नहीं होगी, ये सिर्फ चार अंकों की होगी। इसलिए हमने शून्य को एक के बाद उपयोग कर रहे हैं, शून्य का उपयोग हम एक के बाद कर रहे हैं। इसी प्रकार अगले में हमारे पास है जीरो सात छः एक आठ, तो यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या बनाते समय तो बड़ा अंक है उसको हम सबसे पहले ले गए, उसके बाद छोटा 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 और छोटा, सत्तासी हज़ार छः सौ दस, ये हमारी संख्या बन गई है सबसे बड़ी संख्या पाँच अंकों की। जिस प्रकार हमने इस प्रश्न में हल किया था उसी प्रकार इस में भी हम लेंगे सबसे पहले एक, अब शून्य, उसके बाद छः सात आठ, दस हज़ार छः सौ अठहत्तर, ये संख्या बन गई हमारे पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या। इस प्रकार हमने इस वीडियो में से बड़ा से छोटा बराबर इन तीनों चिन्ह का उपयोग करना सीखा। इसके अलावा पाँच अंकों की सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या बनाना भी सीखा। संख्या ज्ञान की समझ, निर्देश, ये निर्देश दिए गए, इसमें हमें क्या करना है, स्थानीय मान के आधार पर संख्याओं की तुलना एवं आरोही व अवरोही क्रम में लिखने के अधिकतम अवसर प्रदान करें। हमने जो कार्यपत्रक दो हल किया था उसमें हमने स्थानीय मान निकालना सीखा था, तो उनके आधार पे हमें आरोही व अवरोही क्रम में संख्याओं को लिखने के ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करने हैं। इस प्रकार इस वीडियो में हमने कार्यपत्रक तीन हल किया। अगले वीडियो में हम अगला कार्यपत्रक हल करेंगे।
वीडियो अगर उपयोगी लगा हो तो इसको Like करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।